हिंदी के पाठ में सभी बच्चों का स्वागत। बच्चों, हमने पिछले पाठ में विराम चिन्ह का अभ्यास किया था। अब हम इकहरा उद्धरण चिन्ह, दोहरा उद्धरण चिन्ह, निर्देशक चिन्ह और योजक चिन्ह का आज हम अभ्यास करेंगे। चलो बच्चों, फिर चल हम आज हम पहला चिन्ह देखेंगे, इकहरा अवतरण चिन्ह। जब कोई विशेष शब्द या वाक्य जो का तो लिखना हो तब इकहरा अवतरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। स, जैसे सच ही कहा है, बुरे काम का बुरा नतीजा। रमन की वर्षगांठ मैं कभी नहीं भूल सकता। हम्म क्या कहा मैंने कहा चिन्ह के बारे में कि जब कोई विशेष शब्द या वाक्य जो का त्यों लिखना हो तब इकहरा अवतरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अब हम देखेंगे दोहरा अवतरण चिन्ह। वाक्य में जब किसी का कथन या उसके कहे गए शब्द जो के तो लिखने हो तब दोहरा अवतरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे आदित्य ने पूछा, अनुराग जी कैसे आना हुआ? डॉक्टर ने कहा, कुछ सीरियस नहीं है। हाँ, ये देखो दोहरा अवतरण चिन्ह। अब हम देखेंगे योजक चिन्ह। यह दो शब्द के बीच में आकर जोड़ने का काम करता है। यह चिन्ह को विभाजक चिन्ह भी कहते हैं। उसका उदाहरण है, दिन भर बड़ी दौड़ धूप रही है। अब हम देखेंगे निर्देशक चिन्ह। इसका आकार योजक चिन्ह से बड़ा होता है। इसका प्रयोग निम्नलिखित रूप में होता है। किसी के कथन को उद्भूत करने से पहले या बाद में इसका प्रयोग किया जाता है। जैसे नेताजी ने कहा था, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। चलो बच्चों, आज हमने विराम चिन्ह का अभ्यास किया। पूर्ण विराम, अर्ध विराम, प्रश्न सूचक, योजक, विस्मयादिबोधक, इकहरा, दोहरा और निर्देशक चिन्ह का अभ्यास किया है। धन्यवाद।